Hlo Dosto, welcome to apnasapnajrf। आज की इस वीडियो से हम शुरुआत करने वाले हैं अपनी एक नई सीरीज की जिसका नाम है Revision Series. तो जो पेपर अभी हमारा जून में होने वाला है, यानी CSIR-NET LIFESCIENCE जून 2023 जो कि जून में होने वाला है, उसके लिए हमने ये सीरीज स्टार्ट की है। इस सीरीज के अंदर हम रोज़ एक टॉपिक को उठाकर डिस्कस करेंगे, रिवाइज करेंगे और सारा रिवाइज करने के बाद उस टॉपिक से जो क्वेश्चन आए हैं वो आपको लास्ट में मैं दे दूंगी, जिसकी आप पूरा रिवाइज करने के बाद उस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकें। ठीक है, तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं और देखते हैं आज हम कौन से टॉपिक को रिवाइज करने वाले हैं। तो जो भी टॉपिक हम रोज़ रिवाइज करेंगे और वो किस यूनिट से आया है उसको मैं थंबनेल पर ही लगा दिया करूंगी ताकि आपको थोड़ा ईजी हो जाए चीज़ों को रिवाइज करने में। ठीक है, चलिए तो आज हम बात करने वाले हैं nuclear transport की, जो कि यूनिट नंबर 2 यानी CELL BIOLOGY का एक टॉपिक है और काफ़ी इंपॉर्टेंट है, उससे कई क्वेश्चन पूछे गए हैं अभी तक। ठीक है, तो बात कर लेते हैं कि nuclear transport आखिर होता क्या है। चलिए समझ लेते हैं कि nuclear transport आखिर होता क्या है। तो हम सभी जानते हैं कि हमारे पास एक सेल होता है, उस सेल के अंदर एक न्यूक्लियस है और न्यूक्लियस में कुछ प्रोटीन, कुछ फैक्टर, कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जिनका काम होता है साइटोप्लाज्म के अंदर, तो उन्हें न्यूक्लियस के बाहर लेके आना है। और कुछ प्रोटीन, कुछ फैक्टर ऐसे होते हैं जो कि होते तो साइटोप्लाज्म में है लेकिन उनको जाना होता है न्यूक्लियस के अंदर क्योंकि उनका काम ही न्यूक्लियस के अंदर है। तो इस तरीके से चीज़ों को बाहर लेके आना, अंदर लेके जाना, इसको ही बोलते हैं nuclear transport. इसी को हम बोलते हैं nuclear transport, यानी जो मेम्ब्रेन है, nuclear की जो मेम्ब्रेन है उसके अक्रॉस चीज़ों को ट्रांसपोर्ट करना इज कॉल्ड nuclear transport. ठीक है, तो उसको करने के लिए वहां पर कुछ चीज़ें होती हैं, कुछ फैक्टर्स होते हैं जो nuclear transport में हेल्प करते हैं। सबसे पहले बात तो देखो, जो हमारी nuclear मेम्ब्रेन होती है उसमें कुछ इस तरीके से पोर्स प्रेजेंट होते हैं। यहाँ पर कुछ इस तरीके से पोर्स प्रेजेंट होते हैं जिनको हम बोलते हैं nuclear पोर, और यहाँ पर कुछ प्रोटीन भी हेल्प करते हैं। तो इस तरीके से इस पूरे पोर को और इस पूरे कॉम्प्लेक्स को हम बोल देते हैं nuclear pore complex. तो इसको बोला जाता है nuclear pore complex, जो कि चीज़ों को ट्रांसपोर्ट करने में हेल्प करता है इस तरीके से। ठीक है, तो यहाँ दो बातें आपको याद रखनी है कि अगर कोई मॉलिक्यूल छोटा है, साइज में बहुत छोटा है, तो उसके लिए वहां पर एनपीसी की रिक्वायरमेंट नहीं है या फिर कोई अदर रेगुलेशन की रिक्वायरमेंट नहीं है, वो इजीली आसपास मतलब आर पार हो सकता है। लेकिन अगर कोई मॉलिक्यूल या फिर कोई प्रोटीन ऐसा है जो कि साइज में बड़ा है, लार्ज मॉलिक्यूल है, तो उसको ट्रांसपोर्ट करने के लिए वहां पर एनपीसी की रिक्वायरमेंट होगी, एज वेल एज कुछ nuclear रिसेप्टर्स होते हैं, कुछ nuclear रिसेप्टर्स होते हैं जैसे कि इम्पोर्टिन है, जैसे कि Exportin है, उनकी रिक्वायरमेंट होती है। ठीक है, तो ये है nuclear transport. चलिए इसके बारे में एक बार रीड कर लेते हैं। Nuclear transport refer to the mechanism by which molecules move across the nuclear membrane of a cell. The entry and the exit of large molecule from the cell nucleus is tightly controlled by the nuclear pore complex, that is NPC.
Although the small molecule can enter the nucleus without any regulation, macromolecules such as RNA, proteins require association with the transport factor known as nuclear transport receptor. जैसे कि importin है, जैसे कि Exportin है, इन इन फैक्टर्स की रिक्वायरमेंट होती है अगर कोई बड़ा मॉलिक्यूल है उसको क्रॉस करवाने में, ठीक है। So this is nuclear transport. अब यहीं पर आपको दो बातें याद रखनी है। फर्स्ट कि ये गेटेड ट्रांसपोर्ट होता है और सेकंड ये यहाँ पर पोस्ट ट्रांसलेशन टारगेटिंग होती है। इसको टारगेट करके भी क्वेश्चन आ सकता है। कोई भी स्टेटमेंट दे दी जाए और आपसे कह दिया जाए कि nuclear transport कैसा होता है, तो वो गेटेड ट्रांसपोर्ट है। इसका मतलब क्या है, देखिए अभी हमने देख के हम अभी हमने देखा है कि यहाँ पर कुछ nuclear pore complex होते हैं जो चीज़ों को ट्रांसपोर्ट करने में हेल्प करते हैं। तो ये जो nuclear pore complex हैं ये एक्ट करते हैं एज अ गेट। हम सभी जानते हैं हमारे घरों में जो गेट होते हैं वो क्या करते हैं कि जब हमें अनवांटेड चीज़ें नहीं चाहिए होती हैं उसको बंद कर देते हैं, हमें जब बाहर जाना होता है उसको हम ओपन कर देते हैं। तो यहाँ पर सेम ऐसे ही होता है, ये जो nuclear pore complex है जब हमें चीज़ों को ट्रांसपोर्ट नहीं करना है तो ये बंद हो जाएगा, या फिर कोई ऐसी अनवांटेड चीज़ें हैं जिनको अंदर नहीं लेके आना है तो भी ये बंद हो जाते हैं, और जब चीज़ें हमें बाहर निकालनी होती है तो ये ओपन हो जाते हैं। तो यहाँ पर न्यूक्लियस के अंदर जो nuclear transport होता है वो गेटेड ट्रांसपोर्ट है, यानी एज अ गेट की तरह किया जाता है। सेकंड है पोस्ट ट्रांसलेशन टारगेटिंग। दो तरीके की टारगेटिंग होती है, को ट्रांसलेशन टारगेटिंग और सेकंड है पोस्ट ट्रांसलेशन टारगेटिंग। इन दोनों का मतलब ये है कि एक ऐसा है कि प्रोटीन बन ही रहा है लेकिन बनते बनते ही उसकी तैयारी कर दी जाती है ट्रांसपोर्ट करने की, उसे बोलते हैं को ट्रांसलेशन टारगेटिंग। एक होता है कि पूरा प्रोटीन पहले बन जाता है, बनने के बाद फिर उसको ट्रांसपोर्ट किया जाता है। तो न्यूक्लियस के अंदर जो भी प्रोटीन आएगा, जो भी फैक्टर आएगा, वो पोस्ट ट्रांसलेशन टारगेटिंग होकर आएगा, यानी कंप्लीट बनेगा, उसके बाद फिर उसको न्यूक्लियस के अंदर ट्रांसपोर्ट किया जाएगा। तो ये दोनों फैक्टर, ये दोनों बातें जो मैंने बताई हैं आपको याद रखनी है कि एक गेटेड ट्रांसपोर्ट होता है और सेकंड यहाँ पर पोस्ट ट्रांसलेशन टारगेटिंग होती है। अब देखो, कोई भी प्रोटीन अगर हमें न्यूक्लियस के अंदर लेके जाना है तो उसके पास दो चीजें होनी चाहिए, एनएलएस और एनईएस। यानी कोई प्रोटीन है अगर उसे न्यूक्लियस के अंदर जाना है तो उसे बोलते हैं इंपोर्ट इन द न्यूक्लियस, तो उसके पास एनएलएस होना चाहिए जिसका मतलब है nuclear लोकलाइजेशन सिग्नल। उस प्रोटीन के पास अगर एनएलएस होगा तो ही वो न्यूक्लियस में अंदर जा पाएगा, अदरवाइज नहीं जाएगा। यानी ये एनएलएस जो है एक तरीके का टैग है या फिर उनका आईडी कार्ड है जिसे दिखाकर ही वो न्यूक्लियस में अंदर जा सकते हैं। और अगर कोई प्रोटीन न्यूक्लियस के अंदर है, उसे बाहर जाना है तो उसके पास एनईएस होना चाहिए, यानी कि nuclear एक्सपोर्ट सिग्नल होना चाहिए। ये भी एज अ टैग या फिर एज अ आईडी कार्ड की तरह एक्ट करता है कि दिखाएंगे और फिर हम बाहर जा सकते हैं। तो न्यूक्लियस में अंदर जाने के लिए, बाहर आने के लिए इन चीज़ों की रिक्वायरमेंट होती है, दैट इज एनएलएस और एनईएस। ये होते क्या है, देखो एनएलएस क्या है, अमाइनो एसिड का सीक्वेंस हो सकता है।
ये भी कोई अमाइनो एसिड का सीक्वेंस हो सकता है। हमें पता है प्रोटीन किससे बने होते हैं, अमाइनो एसिड से। तो कुछ अमाइनो एसिड ऐसे होते हैं जो कि एज अ आइडेंटिफिकेशन की तरह काम करने लगते हैं। चलो देखते हैं कौन एनएलएस की तरह एक्ट करेगा, कौन एनईएस की तरह एक्ट करेगा। तो इंपोर्ट इनटू द न्यूक्लियस, अगर चीजें हमें न्यूक्लियस के अंदर इंपोर्ट करनी है तो protein that must be carry nuclear localization signal यानी कि NLS. And NLS is a sequence of amino acid that act as a tag. They are most commonly hydrophilic sequences containing the lysine and arginine residue. यानी कि मोस्टली ऐसा देखा गया है कि अगर किसी प्रोटीन के पास लगातार लाइसिन या फिर आर्जिनिन अमाइनो एसिड्स हैं तो वो न्यूक्लियस के अंदर इंपोर्ट किए जाते हैं। यानी कि लाइसिन और आर्जिनिन अगर रिपीटिशन में प्रेजेंट है वहां पर तो वो एनएलएस की तरह एक्ट कर सकते हैं। लेकिन हर जगह ये पॉसिबल भी नहीं है, यानी कि ऐसा बोल सकते हैं कि मोस्टली ऐसा देखा गया है, हर एक केस में ऐसा नहीं देखा गया। कुछ ऐसे भी प्रोटीन होते हैं जिनके पास ये टैग नहीं है लेकिन फिर भी वो इंपोर्ट किए जाते हैं, ठीक है। Although diverse NLS sequences have been documented, so repeated intermediate stretch of the lysine and arginine uh, होते हैं फॉर एनएलएस। यानी किस तरीके से देखो, कोई प्रोटीन है, इस प्रोटीन के पास बीच बीच में यहाँ पर ल्यूसिन, नहीं नहीं ल्यूसिन नहीं है, लाइसिन और आर्जिनिन रिच होना चाहिए इस तरीके से, के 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 इस तरीके से, या फिर आर आर आर, तो वो एज अ एक्ट करेंगे एनएलएस, ठीक है। अगर हमें चीज़ें एक्सपोर्ट करनी है फ्रॉम द न्यूक्लियस तो उसके पास न्यूक्लियर एक्सपोर्ट सिग्नल होने चाहिए। और मोस्टली देखा गया है कि अगर उनके पास अल्टरनेट ल्यूसिन होता है, मतलब ल्यूसिन है फिर कोई और अमाइनो एसिड है, फिर ल्यूसिन है फिर कोई और अमाइनो एसिड है, यानी ल्यूसिन अगर अल्टरनेट फॉर्म में होता है तो देखा गया है कि वो चीज़ें, वो प्रोटीन न्यूक्लियस से बाहर भेजी जाती हैं। तो ये जो अल्टरनेट ल्यूसिन है ये एक्ट कर सकते हैं एज अ एनईएस, और जो लाइसिन और आर्जिनिन रिच हैं वो एक्ट कर सकते हैं एज अ एनएलएस, ठीक है। तो ये बातें भी आपको याद रखनी है। अब हम बात कर लेते हैं कि कैसे चीजें ट्रांसपोर्ट किया जाता है। अब तुमने देखा है ऊपर ऊपर से कि ठीक है ऐसे कर दिया ऐसे कर दिया, इंटरनली क्या फिनोमिना क्या प्रोसेस होती है चीजों को ट्रांसपोर्ट करने के लिए। तो वहां पर एक प्रोटीन होता है जिसका नाम है रैन जी प्रोटीन। छोटा सा स्मॉल प्रोटीन होता है, लेकिन इसकी जो इंपॉर्टेंस है वो काफी इंपॉर्टेंट है। तो मतलब होता कैसे है कि जो रैन है वो एक स्मॉल जी प्रोटीन है। G protein in the sense कि उससे जुड़ा होता है जीटीपी या फिर जीडीपी भी हो सकता है, ठीक है। तो अगर रैन के साथ में जीटीपी जुड़ा हुआ है तो उसको हम मानते हैं active form. Active in the sense कि वो इंपोर्ट करने में, एक्सपोर्ट करने में हेल्प करेगा अगर रैन जीटीपी से अटैच है। लेकिन अगर रैन जीडीपी से अटैच है, अगर ये रैन जो स्मॉल जी प्रोटीन है अगर ये जुड़ा हुआ है जीडीपी से, तो हम इसको मानते हैं या फिर होता है ये inactive form. Inactive in the sense कि अब ये इंपोर्ट और एक्सपोर्ट में हेल्प नहीं करेगा। तो यहाँ पर दो फैक्टर होते हैं। सबसे पहले अगर रैन जीटीपी है उसको जीडीपी में कन्वर्ट किया गया है तो यहाँ पर होता है जीटीपीएज एक्टिवेटिंग प्रोटीन।
जो कि रैन जीटीपी को कन्वर्ट कर देता है रैन जीडीपी में, या फिर ऐसा बोल सकते हैं कि रैन एक्टिव फॉर्म को इनएक्टिव फॉर्म में कन्वर्ट कर देता है। लेकिन जब रैन इनएक्टिव फॉर्म में होता है, उसको एक्टिव फॉर्म में कन्वर्ट करने के लिए भी एक फैक्टर होता है जो कि है जीईएफ, यानी ग्वेनिन एक्सचेंज फैक्टर। तो आपको ये बातें याद रखनी है कि रैन जीटीपी फॉर्म में एक्टिव होता है, जीडीपी फॉर्म में इनएक्टिव होता है। एक्टिव फॉर्म में कन्वर्ट करने के लिए जीईएफ होता है और इनएक्टिव फॉर्म में कन्वर्ट करने के लिए गैप होता है, यानी जीटीपीएज एक्टिवेटिंग प्रोटीन, और ये है ग्वेनिन एक्सचेंज फैक्टर। ठीक है, तो ये रैन की हमने बातें कर ली हैं। अब देखते हैं कि रैन काम कैसे करता है। तो ये है रैन साइकिल, इसको मैं खुद से भी ड्रॉ कर देती हूँ। मानो ये है हमारा nuclear मेम्ब्रेन और ये है nuclear pore complex, ये है nuclear pore complex. तो देखो कुछ बातें आप याद रखना। पहली बात कि जो भी न्यूक्लियस से बाहर जाएगा उसके साथ में रैन जीटीपी जरूर होना चाहिए। ठीक है, कुछ भी आइदर जो भी बाहर जाएगा न्यूक्लियस से उसके पास रैन जीटीपी होना चाहिए। तो यहाँ पर होता क्या है कि ये है हमारा साइटोसोल वाला पार्ट और ये है हमारा न्यूक्लियस वाला पार्ट, ये है न्यूक्लियस वाला पार्ट। तो यहाँ पर न्यूक्लियस में होता है रैन जीटीपी, न्यूक्लियस में होता है रैन जीटीपी। रैन जीटीपी किसी भी, किसी के साथ में भी बाहर जाएगा। बाहर जाने के बाद ये जो रैन जीटीपी है जो बाहर आया है चीजों को लेकर, फिर वो कन्वर्ट कर दिया जाता है इन रैन जीडीपी, इन रैन जीडीपी में कन्वर्ट कर दिया जाता है। यहाँ पर होता है गैप, मतलब साइटोसोल में गैप होता है, तो जो भी रैन जीटीपी होगा उसको रैन जीडीपी में कन्वर्ट कर दिया जाता है। फिर ये रैन जीडीपी अंदर आता है, लेकिन याद रखना कि रैन जीडीपी अकेला अंदर नहीं आता है, एक फैक्टर है जिसका नाम है एन टी एफ टू, ये रैन जीडीपी को अंदर लेके आता है। अंदर आने के बाद ये जो रैन जीडीपी है ये कन्वर्ट हो जाता है रैन जीटीपी में, क्योंकि न्यूक्लियस के अंदर होता है जीईएफ। ठीक है, फिर से रिकॉल कर देती हूँ, ये साइटोसोल है या फिर साइटोप्लाज्म है, ये न्यूक्लियस है। यहाँ पर ये nuclear pore complex है जिससे चीजें बाहर और अंदर जाती हैं। तो यहाँ हमारे पास न्यूक्लियस में है रैन जीटीपी, ये रैन जीटीपी आएगा बाहर, किसी के भी साथ में आ सकता है, आगे हम बात करेंगे कि किस किस के साथ में ये बाहर आएगा। लेकिन ये बाहर जब आता है तो बाहर आने के बाद ये रैन जीटीपी कन्वर्ट हो जाता है रैन जीडीपी में। ऐसा इसलिए क्योंकि साइटोप्लाज्म के अंदर गैप प्रेजेंट होता है, तो गैप का भी हमने देखा है वो रैन जीटीपी को कन्वर्ट कर देता है रैन जीडीपी में, तो ये जीडीपी में कन्वर्ट हो जाता है। अब उसको फिर से अंदर आना है, लेकिन वो अकेला नहीं आएगा, एन टी एफ टू एक फैक्टर होता है जो उसको अंदर लेके आता है। अंदर लेके आने के बाद ये रैन जीटीपी कन्वर्ट हो जाता है रैन जीटीपी में with the help of GEF, ये न्यूक्लियस में प्रेजेंट होता है। और इस तरीके से इसकी साइकिल चलती रहती है, अंदर बाहर अंदर बाहर ये होता रहता है जैसे चीजें अंदर बाहर जाती हैं। यहाँ पर भी आप देख सकते हो बिल्कुल सेम डायग्राम है। ये है रैन जीटीपी बाहर जाएगा, फिर रैन जीटीपी कन्वर्ट हो जाएगा रैन जीडीपी में with the help of Ran gap.
फिर इसको N T F two factor अंदर लेके आएगा, जैसे ये अंदर आता है फिर से ये कन्वर्ट हो जाएगा रैन जीटीपी में with the help of Ran GEF, ठीक है। तो ये है रैन साइकिल जो कि चीज़ों को ट्रांसपोर्ट करने में हेल्प करता है। अब मैं आपको बताऊंगी what is importin exportin. पहले भी बताया है ये nuclear रिसेप्टर होते हैं जो चीज़ों को बाहर लेके जाते हैं, अपने आप से जोड़ते हैं और फिर बाहर ले जाते हैं। तो ये जो, अ, इम्पोर्टिन Exportin है ये है nuclear रिसेप्टर, nuclear रिसेप्टर है जो बाइंड करते हैं कार्गो से। कार्गो प्रोटीन में जो चीज़ें अंदर जाती हैं, जो बाहर आती हैं, उनको कार्गो प्रोटीन बोल देते हैं, कार्गो प्रोटीन। तो इस तरीके से ये मानो इम्पोर्टिन है तो यहाँ कार्गो जुड़ जाता है, इम्पोर्टिन है ये कार्गो है, ऐसे ही ये Exportin है और यहाँ पर ये कार्गो है, ठीक है। तो नाम से ही इंडिकेशन है इम्पोर्टिन, इंपोर्ट में हेल्प करेगा न्यूक्लियस के अंदर, Exportin एक्सपोर्ट करने में हेल्प करेगा फ्रॉम द न्यूक्लियस. तो अब मुझे बताओ इम्पोर्टिन कहाँ होगा, न्यूक्लियस में होगा या साइटोप्लाज्म में होगा? ऐसे ही Exportin कहाँ होगा, न्यूक्लियस में होगा या साइटोप्लाज्म में होगा? नाम से तो ऐसा लगता है कि इम्पोर्टिन अंदर होगा, लेकिन नहीं, क्योंकि इम्पोर्टिन का काम है चीजों को अंदर लेके जाना, तो उसे खुद बाहर रहना पड़ेगा। मानो ये हमारा न्यूक्लियस है, ये साइटोप्लाज्म है, ये साइटोप्लाज्म है। चलो मैं यहाँ एक्सप्लेन कर देती हूँ। ये है न्यूक्लियस और ये है साइटोप्लाज्म। तो ये जो इम्पोर्टिन होता है ये साइटोप्लाज्म में प्रेजेंट होगा, क्योंकि इसका काम है चीजों को अंदर लेके जाना। और ये जो Exportin है ये न्यूक्लियस में प्रेजेंट होता है, क्योंकि इसका काम है चीजों को बाहर लेके जाना। तो Exportin बाहर आता है फिर अंदर चला जाता है, इम्पोर्टिन अंदर आता है फिर बाहर चला जाता है। तो आपको ये बातें भी याद रखनी है कि दोनों रिसेप्टर हैं, कार्गो से बाइंड करते हैं, ट्रांसपोर्ट करने में हेल्प करते हैं। इम्पोर्टिन बाहर होता है, Exportin अंदर होता है, लेकिन ये मतलब शटल करते रहते हैं, बाहर अंदर होते रहते हैं, लेकिन फिर भी अगर बताया जाए तो इम्पोर्टिन बाहर है, Exportin अंदर है, ठीक है। अब हमने इनकी भी बातें कर ली हैं। अब आपको यहाँ कुछ चीजें कंक्लूजन में मैं दे रही हूँ। न्यूक्लियस के अंदर क्या होगा, Exportin, अभी हमने देखा है Exportin होगा, रैन जीटीपी होगा और जीईएफ होगा, ठीक है। साइटोप्लाज्म के अंदर इम्पोर्टिन होगा, रैन जीडीपी होगा और गैप होगा। ये यहाँ तक जितना भी हमने पढ़ा है उसका सारा कंक्लूजन है। अगर आप ये दो लाइन भी याद कर लोगे तो यहाँ आराम से आप इन क्वेश्चन को सोल्व कर सकते हैं जो इस टॉपिक से आता है। पहली बात तो ये न्यूक्लियस के अंदर क्या होगा, Exportin होगा, रैन जीटीपी होगा, रैन जीईएफ होगा। क्योंकि न्यूक्लियस के अंदर रैन जीईएफ है तो हमेशा वहां आपको रैन जीटीपी मिलेगा। इसी तरीके से साइटोप्लाज्म के अंदर इम्पोर्टिन होता है, रैन जीटीपी होता है और जीएपी होता है, ठीक है। ये बातें अगर समझ ली हैं तो अब हम मूव करते हैं finally on the exportin cycle and the importin cycle, ठीक है। Exportin साइकिल मतलब नाम से इंडिकेशन है कि हमें चीजें बाहर लेके जानी है। तो पहले डायग्राम ड्रॉ कर लेते हैं। ये nuclear मेम्ब्रेन, ये nuclear membrane, nuclear pore complex, Nuclear membrane, nuclear pore complex. अभी देखो यहाँ पर हमें करना है एक्सपोर्टिन, तो ये एक्सपोर्टिन है अंदर, तो यहाँ पर है हमारे पास एक्सपोर्टिन। एक्सपोर्टिन से मतलब एक्सपोर्टिन जो है बाइंड करेगा कार्गो से, मतलब यहाँ न्यूक्लियस है, अच्छा मैं लिख भी देती हूँ, ये न्यूक्लियस है और ये साइटोप्लाज्म है। तो यहाँ पर है हमारा एक्सपोर्टिन, एक्सपोर्टिन बाइंड करेगा कार्गो से, यानी न्यूक्लियस के अंदर कोई प्रोटीन है जिसको बाहर लेके जाना है, तो यहाँ ये कार्गो से बाइंड कर लेगा। अब कार्गो के पास यानी ये जो प्रोटीन है इसके पास क्या होना चाहिए, एन ई एस या फिर एन एल एस, इसको बाहर जाना है तो एन ई एस होना चाहिए, तो इसके पास होना चाहिए एन ई एस, ठीक है। और अभी मैंने बताया था कि जो भी बाहर जाएगा वो रैन जीटीपी से बाइंड होकर ही जाएगा, तो यहाँ पर हमें रैन जीटीपी को भी बाइंड करना पड़ेगा, यहाँ हमें रैन जीटीपी को भी बाइंड करना पड़ेगा। अब ये बन गया है ternary complex, one is exportin, second is cargo protein, third is Ran GTP, इसको बोलते हैं टर्नरी कॉम्प्लेक्स। ये तीनों कॉम्प्लेक्स, ये जो कॉम्प्लेक्स है पूरा तीनों का, ये आता है बाहर। बाहर आने के बाद कार्गो अपने काम में लग जाता है, जिस काम के लिए आया था वो काम कर लेगा। ये जो एक्सपोर्टिन है ये भी बाहर आएगा, लेकिन इसको बाहर रहना तो नहीं है, इसका काम अंदर है, तो ये एक्सपोर्टिन अब अंदर आ जाएगा, ये एक्सपोर्टिन आ जाएगा अंदर। अब हमारे पास बचा है रैन जीटीपी, रैन जीटीपी भी तो बाहर आया है, तो ये जो रैन जीटीपी है, अब हमें पता है कि साइटोप्लाज्म में क्या है, गैप है, तो ये गैप इसको कन्वर्ट कर देगा रैन जीडीपी में, ये इसको कन्वर्ट करेगा रैन जीडीपी में। अब इस रैन जीडीपी को जाना है अंदर, और मैंने बताया है कि रैन जीडीपी अकेला अंदर नहीं जाता है, एन टी एफ टू उसको साथ में लेके जाएगा। तो यहाँ एक फैक्टर है एन टी एफ टू, ये रैन जीडीपी से बाइंड करता है, ये दोनों अंदर आते हैं। अंदर आने के बाद ये जो रैन जीडीपी है, अब ये रैन जीडीपी नहीं रहेगा, क्योंकि यहाँ है जी ई एफ जो इसको तुरंत कन्वर्ट कर देता है रैन जीटीपी में। तो ये साइकिल है फॉर द एक्सपोर्टिन, ऐसे ही चलता रहता है। मैं एक बार फिर से रिकॉल कर देती हूँ। सबसे पहले हमें एक इस प्रोटीन को, कार्गो को हमें बाहर लेके जाना है, तो इसके पास ऑब्वियसली एन ई एस होना चाहिए। रिसेप्टर एक्सपोर्टिन इसे बाइंड करेगा और रैन जीटीपी कहता है कि मेरे बिना तुम बाहर नहीं जा सकते, तो ये कहते हैं चलो ठीक है तुम भी बाइंड कर लो। तीनों बाइंड करते हैं, बाहर आ जाते हैं। कार्गो बाहर आने के बाद अपने काम में लग जाता है, जिस काम के लिए वो बाहर आया है। एक्सपोर्टिन बाहर आया, उसने देखा मैं आ तो गया हूँ बाहर, लेकिन बाहर मेरा कुछ काम नहीं है, तो मैं फिर से अंदर जाता हूँ, तो वो चुपचाप अपना आएगा और अंदर चला जाएगा। इसके बाद ये जो रैन जीटीपी है ये ऐसे ही अंदर जाना चाहता है, लेकिन ऐसे नहीं जा सकता क्योंकि साइटोप्लाज्म में होता है गैप, तो ये गैप तुरंत इसको पकड़ेगा और रैन जीटीपी में कन्वर्ट कर देगा। अब जैसे ही ये रैन जीडीपी में कन्वर्ट होता है, अब ये सोचता है कि मैं अकेला तो अंदर नहीं जा सकता, तो फिर आता है एन टी एफ टू, कहता है ठीक है डोंट वरी मैं हूं ना, मैं तुम्हें अंदर लेके जाऊंगा। तो ये एन टी एफ टू से बाइंड कर लेता है, ये अंदर आ जाते हैं।
अंदर आने के बाद ये जो रैन जीटीपी है सब कुछ बताता है अपने बारे में कि मैं बाहर गया था, मुझे गैप ने पकड़ लिया, जीडीपी में कन्वर्ट कर दिया, कोई मेरी हेल्प कर सकता है। तो फिर आता है जीईएफ, कहता है ठीक है डोंट वरी मैं हूं ना, मैं तुम्हें जीटीपी में कन्वर्ट कर दूंगा। तो ये रैन जीटीपी में कन्वर्ट कर देता है। अब यहाँ एक्सपोर्टिन भी है, रैन जीटीपी भी है। अब ये वेट करेंगे आराम से कि कोई प्रोटीन अगर बाहर लेके जाना है तो तुरंत ये बाइंड करेगा, ये बाइंड करेगा, फिर से कॉम्प्लेक्स बनेगा, फिर चीजें बाहर जाएंगी। और अगर कोई चीजें बाहर नहीं लेके जानी है तो ये फिलहाल रेस्ट करेंगे। अब इनकी रेस्ट की बारी है। तो this is the exportin cycle. अब हम बात करते हैं अबाउट the importin cycle, यानी अगर हमें चीजें अंदर लेके आनी है तो क्या करना होगा। तो फिर से ड्रॉ करते हैं अपना डायग्राम। ये है nuclear मेम्ब्रेन, ये है nuclear pore complex, ये है nuclear membrane, nuclear pore complex. Yes, अब की बार हमें चलानी है इंपोर्टिन साइकिल, यानी साइटोप्लाज्म, ये साइटोप्लाज्म है और ये न्यूक्लियस है, यानी चीजें हमें साइटोप्लाज्म से अंदर लेके जानी है। तो यहां पर ऑलरेडी वेट कर रहा है हमारा इंपोर्टिन, तो ये इंपोर्टिन आया। यहां पर कहीं बैठा है हमारा कार्गो प्रोटीन। कार्गो बोलता है भाई अंदर लेके चलोगे? इंपोर्टिन बोलता है बिल्कुल, मेरा काम ही अंदर लेके जाना है, चलो, लेकिन तुम्हारे पास एनएलएस होना चाहिए। तो ये बोलता है हाँ बिल्कुल मेरे पास है, तो दिखाओ, ये लो मेरे पास एनएलएस है, यानी nuclear लोकलाइजेशन सिग्नल मेरे पास है। तो इंपोर्टिन बोलता है ठीक है अब कोई दिक्कत नहीं है, चलो चलते हैं। तो याद रखना बात, जब हमें चीजें बाहर लेके जानी थी तो बना था टर्नरी कॉम्प्लेक्स, यानी तीन का बना था, लेकिन जब चीजें अंदर जानी है तो वहां पर केवल दो कंपोनेंट का कॉम्प्लेक्स बनेगा, एक कार्गो प्रोटीन और एक इंपोर्टिन। ठीक है, तो ये आ गए अंदर। अंदर आने के बाद ये कार्गो अपने काम में लग गया जो उसका काम था, और इंपोर्टिन आ गया अंदर। अब इंपोर्टिन बोलता है मैं अंदर आ तो गया हूं लेकिन मेरा कुछ काम नहीं है, मुझे जाना पड़ेगा बाहर। लेकिन जैसे ये बाहर जा रहा होता है तो रैन जीटीपी कहता है नहीं नहीं, तुम मेरे बिना अंदर नहीं, तुम मेरे बिना बाहर जा ही नहीं सकते हो, जो भी बाहर जाता है मेरे साथ जाता है। इंपोर्टिन कहता है चलो ठीक है बाइंड कर लो मुझसे, मुझे बाहर छोड़ दो। तो यहाँ पर ये जो रैन जीटीपी है, ये जो रैन जीटीपी है ये बाइंड कर लेता है और ये दोनों आ जाते हैं बाहर। बाहर इंपोर्टिन आया, उसको थोड़ी राहत की सांस मिली, चलो ठीक है मैं जहां होना चाहिए था मैं वहीं पर हूं। लेकिन ये जो रैन जीटीपी है, ये जो रैन जीटीपी है, जैसे ही ये बाहर आता है इसको तुरंत कन्वर्ट कर दिया जाता है इन द रैन जीडीपी। बताओ क्यों कन्वर्ट किया जाएगा? क्योंकि साइटोप्लाज्म में होता है गैप। अब रैन जीडीपी बोलता है मुझे तो अंदर जाना है, लेकिन फिर आता है एनटीएफ2, ठीक है डोंट वरी मैं तुम्हें अंदर लेके जाऊंगा। तो यहां पर इससे बाइंड हो जाता है एनटीएफ2 फैक्टर और ये दोनों आ जाते हैं अंदर। अंदर आने के बाद ये जो रैन जीडीपी है इसको कन्वर्ट कर दिया जाता है फिर से रैन जीटीपी में with the help of GEF। तो ऐसे चलती है इम्पोर्टिन साइकिल। फिर से रिकॉल कर देती हूँ। सबसे पहले कार्गो प्रोटीन है जिसको जाना है अंदर, इम्पोर्टिन जो रिसेप्टर है वो इससे बाइंड करता है, बस एक चीज चेक करता है कि उसके पास एनएलएस होना चाहिए, ठीक है। अगर ये सब चेक हो जाएगा तो ये आएंगे अंदर। अंदर आने के बाद कार्गो अपने काम में लग जाएगा। इम्पोर्टिन को फिर से जाना है बाहर, लेकिन बाहर अकेला नहीं जा सकता, रैन जीटीपी लेकर जाएगा इसको बाहर। तो ये आते हैं, इम्पोर्टिन बाहर आएगा, वेट करेगा किसी अगले प्रोटीन को अंदर लेके जाने के लिए। इसी दौरान ये जो रैन जीटीपी आया था उसको कन्वर्ट कर देता है गैप इनटू रैन जीडीपी। अब रैन जीडीपी को जाना है फिर से अंदर, तो यहाँ जो एनटीएफ2 है ये इसका साथ करके इसका सहारा लेकर अंदर आ जाता है। अंदर आने के बाद जीईएफ इसको फिर से कन्वर्ट कर देता है रैन जीटीपी में, और फिर यहाँ पर ये वेट करता है रैन जीटीपी, ठीक है। कोई आएगा तो मैं उसको बाहर छोड़ दूंगा, अदरवाइज मैं रेस्ट पर हूँ। तो this is the importin cycle. तो हमने देख लिया है, सभी साइकिल्स हमने देख ली हैं। एक बार इनको फिर से मैं रिकॉल करा देती हूँ। रैन साइकिल हमने देख ली थी, यहाँ पर बताया है nuclear इंपोर्ट, यानी ये तो है कार्गो प्रोटीन जिसके पास एनएलएस है, ये है इम्पोर्टिन, दोनों बाइंड करते हैं, अंदर आ जाते हैं। अंदर आने के बाद ये जो प्रोटीन था अपने काम में लग जाएगा और इस इम्पोर्टिन से बाइंड होता है रैन जीटीपी, उसको फिर से बाहर लेके जाने के लिए। nuclear जो एक्सपोर्ट है यानी चीजें बाहर लेके जानी है, तो यहाँ पर बनेगा टर्नरी कॉम्प्लेक्स। एक होगा Exportin, एक रैन जीटीपी और एक होगा कार्गो प्रोटीन जिसके पास एनईएस होगा। ये तीनों आएंगे बाहर। बाहर आने के बाद कार्गो अपने काम में लग जाएगा और ये जो एक्सपोर्ट है ये फिर से अंदर जाएगा, Exportin जो है अंदर जाएगा और जो रैन जीटीपी है उसको कन्वर्ट कर दिया गया है रैन जीडीपी में। फिर इससे एनटीएफ2 बाइंड होगा, उसको भी अंदर लाया जाएगा। सो ये है Exportin, इम्पोर्टिन और रैन की साइकिल जो कि आपको nuclear Transport में करनी है। तो पूरा टॉपिक हमने पढ़ लिया है। अब ये क्वेश्चन है जो कि जून 2021 शिफ्ट 1 का क्वेश्चन है, टोटली nuclear Transport के ऊपर ही है। आपको इसे अच्छे से रीड करना है, जो भी आपको आंसर सही लगता है कमेंट करके बताना है, और कमेंट नहीं भी करना चाहते हो एटलीस्ट आप इसको सोल्व जरूर कर लेना, ठीक है। तो I hope आपको ये पूरा टॉपिक समझ आया होगा अबाउट द nuclear Transport. अभी भी अगर किसी भी पॉइंट में कोई भी डाउट है तो आप कमेंट करके मुझसे पूछ लेना। मिलते हैं अगली वीडियो में नए टॉपिक के साथ में। Till then bye bye, take care.